पुर्वी दिली के मंडावली थाना परीसर में बने माल खाने में बुद्वाराद भिशन आग लगई सूचना के बाद मौके पर पहुँची एक ग्यारे फायर ब्रिगेर की टीम ने एक घंटे की मशकत के बाद आग परकाब उपाया इस आग में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है लेकिन माल खाने में रखा लाकों का सामान जल कर खाक हो गया है कुछ दिन पहले मंडावली थाना परीसर ने भारी मातरा में अवैस सराब जब्च की थी जिसकी वज़े से आग ने तेजी से भैवा हरूप ले लिया आपको बता दे कि मंडावली थाना परीसर में ही मदूबयार थाना भी है थाना परीसर में आग लगने की सूचना मिलते ही पुर्भी दिली जिला के एडिस्टनल डिसीपी अचीन कुमार भी मौके पर पहुंचे और हालात का जा जा लिया अचीन कुमार ने बताया कि इस आग में किसी के हताहत होने की खबर नहीं है और नहीं कोई घाइल हुआ है माल खाने में रखा सामान जरूर जल कर खाक हो गया है अबी तक कोई भी जान की मतलब किसी को नुकसान नहीं हुआ है ना कोई इंजरी है ना ही कोई मेजर कैशुल्टी हुई है और बट कुछ प्रॉपर्टी का लॉस जरूर हुआ है बिकॉज अफ दिस फायर फायर अधिकारी मनोज कुमार ने बताया कि बूदवार रात तकरीबन 10 बच कर 20 मिनट पर मंडावली थाना परिसर में आग लगने की सूचना मिली सूचना मिलते ही 11 फायर टेंडर को मौके पर भेजा गया तकरीबन एक घंटे की मशक्त के बाद आग पर काबू पा लिया गया है इस आग में किसी के हतात होने की खबर नहीं है माल खाने में रखा साराब सहीत लाखो का केस प्रोपर्टी जल कर राक लोग जा है आग लगने की वज़े चांस के बाद ही साफ हो बाएगी चांस यह 22 बस के 20 मिनट पे हमारे दमकल के कांट्रोल होने की सूछना मिली थी कि मंदावली पूली स्टेशन में पाया रहे है तो तुरंत हमारी तो गाड़िया स्विंट पे आ गई थी तर इस तो 22 अथाइस पे लेक पोर केटेगरी की अपड़िड कर दे गया इसके बाद गाड़िया आ गई ग्यारा गाड़िया मोके पे है लगबक आदा गंटे के बाद हमने अंटर कंट्रोल दे दिया था 23 बसके 20 मिनट पे हमने स्टो मैसेज दे गया फूलिंग ऑपरेशन कंटीनी वे अभी तक किसी कैस्वल्टी के हमें संभावना है नहीं और इसमें माल खाना है तो डिफरेंट काइंड्स ओव मेटिरियल स्टोल इसमें लीकर है और अलग अलग डिफरेंट जो हजार्स है वो झाल झाल झाल